हाँ, अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ कि छठ के जो नियम है, क्या उस नियम को हमें मतलब बहुत ज़्यादा ही नियम तो मानते ही हैं, क्या कहीं गलती हो जाती तो इसका कोई डर है? तो थोड़ी डर तो रहता है छठी मैया का, क्योंकि साक्षात होता है इसमें साक्षात हम सूर्य भगवान को अर्घ देते हैं और सूर्य भगवान साक्षात दिखते हैं। कोई गलती हो जाती है, कोई भूल चूक हो जाती है जो बड़ी सी, तो उसका साक्षात जो है दिख जाता है। तो जैसे कि हम अगर कोई प्रसाद बनाते हैं, गेहूँ धोते हैं, मैंने पिछले वीडियो में शेयर किया था, उस गेहूँ को भी हम बहुत ध्यान से सुखाते हैं कि कोई पशु पक्षी उसको मुंह ना लगा दे, कोई बच्चा ना उसको गलती से छू दे, मुंह में लगा ले। तो इस सब चीज़ों को हम बहुत ध्यान से रख के गेहूँ सुखाते। छठ पर्व के समय जब हम फलाहार को तैयार करते हैं, धोते हैं, ठेकुआ बनाते हैं, तो उस समय भी हमें, ऐसे तो बच्चे कुछ नहीं करेंगे, लेकिन जब इस टाइम जब होता है ना तो बच्चे उसके प्रति बहुत आकर्षित होते हैं, देखते हैं ठेकुआ है तो खाने वाला चीज़ है, तो गलती से मुँह में लगा लेते हैं। तो उस समय भी फिर बच्चों को ध्यान से रखना पड़ता है। और अगर बच्चे गलती से मुँह में डाल लिया या फिर मांग रहा है कि मुझे ठेकुआ दो, मुझे फल दो, तो उसमें से नहीं देना है। तो उसको ये नहीं कि हम उसे छोड़ देना, नहीं, उसको हमें क्या करना है कि उसको हमें रुला देना है। जैसे कि थोड़ा सा थप्पड़ मार दिया या थोड़ा हल्का सा उसको टच कर दिया ताकि रो दे। रोने से क्या होता है कि फिर बोलते हैं कि छठी मैया क्षमा कर देती है। और ये कहा कहा ही बातें नहीं, हमारे यहाँ ऐसे होता है, हमें बच्चे को ना रुला देना है, वो देगा तो छठी मैया जो है क्षमा कर देंगी, ऐसे हम नहीं छोड़ते हैं। तो ये चीज़ है, ये सब चीज़ों को, बातों को थोड़ा सा हमें ध्यान रखना चाहिए। और इसी से जुड़ा हुआ मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छी एक सच्ची घटना पे बता रही हूँ, और दूर की नहीं, मैं अपने गाँव की बता रही हूँ, मैं अपने मायके की बता रही हूँ। मेरे मायके में एक बार बहुत पहले जब हम लोग छोटे थे उस समय की बात है, हमारे मम्मी और दादी बताती हैं कि मेरे गांव में जैसे कोई नया नया कोई यंग जो लड़का था ना, उसकी बहू आई थी, शादी करके आई थी, और बहू जो थी वो बिहार की नहीं थी, अगर अदर स्टेट की थी। तो फिर उसको क्या होता है कि जब उसे बिहार के जो हैं वो जानते हैं, नियम को जानते हैं, तो बच्चे बच्चे से हम समझने लगते हैं छोटे से ही। लेकिन वो उस स्टेट की थी और जो उनकी जो काफ़ी थोड़ा गरीबी मतलब उनका था, तो गरीबी से होने से वजह से क्या होता है ना कि जैसे वो ठेकुआ उका बना था, वो नई नई शादी करके भी आई थी, उसको पता भी नहीं था। तो जब ठेकुआ बनाना तो जब पहला अर्घ हो गया तो पहला अर्घ देकर घर में सब सामान वामान जहाँ पूजा होता है वहाँ डाला रख देते हैं कि कल सुबह फिर पूजा करने जाएंगे। तो सारे लोग सो गए ना, तो जो बहू थी ना उसने सोचा कि कल सुबह होगा तो पता नहीं ठेकुआ खाने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्यों ना मैं रात को ही इसको थोड़ा खा लेती हूँ निकाल के। और उसने उस ठेकुआ को वहाँ से जो पूजा किया हुआ था ना निकाल के खा लिया, क्योंकि प्रसाद जो है दूसरे दिन जब पारण होता है ना उसके बाद ही प्रसाद खाते हैं। उसने उस ठेकुआ को खा लिया और खा के सो गई, और किसी को घर में किसी को पता नहीं चला और वो सो गई। वो खुश होकर खा ली और सो गई। लेकिन जब सुबह उठी ना तो सब लोग जब छठ वट करने चले गए तो फिर उसको मतलब बहू थी, तो जैसे हमारे यहाँ बहू होता है कि छठ नहीं जाती है नई बहू, तो उसको लोगों ने ध्यान नहीं दिया, अंधेरा था तो चले गए। जब वहाँ से छठ करके आए ना तो फिर जब बहू जाले में जब बाहर आई, घर से बाहर जब दिखी, जब सामने आई तो देख रही उसके पूरे शरीर पर ना वो सफ़ेद सफ़ेद दाग जो होता है, दाग हो गए थे पे, चेहरे पे और हाथों हाथों में हो गए थे। फिर सबने बोला कि इससे क्यों हो गया है, इसको तो कल तक तो ये ठीक थी, अभी ऐसे कैसे हो गया है। तो लोगों ने पूछा कि ये कैसे हो गया, तो बोली मुझे नहीं पता कि कैसे हो गया है। वो भी डर रही थी कि कैसे हो गया, क्योंकि उसको भी इसके बारे में जानकारी नहीं थी कि मैंने प्रसाद खाया तब हुआ। लेकिन हमारे यहाँ सब लोग जानते हैं कि ये साक्षात जो होता है, जब छठ का हमसे गलती होती है ना तो साक्षात ऐसे जो है दाग दिख जाते हैं।
ये सबसे फर्स्ट ना ऐसे बहुत होते हैं कि मतलब छठ के टाइम पे पहले के लोग ऐसे बोलते थे। तो फिर वो फिर सबने पूछा कि तुमने कुछ गलती किया, तुमने कुछ खाया, प्रसाद खाया, तुमने कुछ चीज़ किया? तो पहले तो बोले कि नहीं नहीं मैंने ऐसे नहीं, कुछ भी नहीं किया। लेकिन जब फिर उस सबने जोर दिया कि बताओ बताओ, तब उसने बोला कि हाँ रात को मैंने ठेकुआ जो निकाल के उसमें से प्रसाद निकाल के फल खा लिया था, खा के सो गई थी। मैंने सोचा कि कल मुझे मिलेगा कि नहीं मिलेगा, परिवार भी बड़ा था तो उसके दिमाग में यही चल रहा था, तो मैंने खा लिया। तब सबने बोला कि इसी कारण से इसको हुआ है। तो फिर जाके उसको फिर सबने छठी मैया तो ऐसे सबने प्रार्थना की है छठी मैया इसको ठीक कर दो। लेकिन फिर उसको जो है अगले छठ में फिर उसको मतलब जो है छठ कराया गया। तो धीरे धीरे उसको जैसे भी हुआ हुआ ठीक हुआ होगा, लेकिन बात की बात है। तो ये जो गलती है ना, इस मैं अपने जो है गांव की कहानी बता रही हूँ, ये बहुत ही सच्ची घटना है, तो वो आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है। तो ऐसे चीज़ें हैं, ऐसे चीज़ को जो होता है ना गलती हो जाती है तो हमें क्षमा मांगना चाहिए। और इसके बहुत सारे नियम होता है, जैसे कि जब हम प्रसाद तैयार करते हैं, आटा गूँथते हैं या प्रसाद का जो पानी निकालते हैं, तो जब आटा गूँथ लेते हैं, जैसे हम व्रत करने वाले भी ध्यान रखते हैं और जो हमारे सहायता के लिए आते हैं ना घर में और जो लोग करते हैं उनको भी बहुत ध्यान से रखना पड़ता है। जैसे आटा गूँथ लिया तो जब हम आटा गूँथ हमारे नाखून में जो है आटे बाटे लग जाते हैं, तो उसको बहुत ही ध्यान से एक एक मतलब कहीं भी कोई दाना का अंश नहीं रहना चाहिए, बहुत ही ध्यान से उसको साफ़ करते हैं। और साफ़ करने के बाद फिर वो जहाँ से पूजा की तैयारी होती है वहाँ से जाते हैं और हाथ पोंछ के, क्योंकि अगर गलती से उस जो आटे का जो अंश है ना अगर नाखून में लग गया और फिर वो गलती से जाके उसने खाना खा लिया जो उसकी सहायता जो कर रहे थे, तो फिर उसको साथ भी कुछ हो सकता है। तो ऐसे ध्यान देना पड़ता है। और हम भी जब व्रत करने वाले हम भी अपने ध्यान रखते हैं। फिर जो वो पानी हम यूज करते हैं ना, जो जैसे सब फ्रूट धो रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, उस पानी को भी बहुत अच्छे साफ स्वच्छ जगह पे फेंका जाता है, गंदे जगहों पे नहीं फेंका जाता है। और फिर ऐसी जगह पे जहाँ पैर ना लगे और गंदा भी ना हो, ये सब चीज़ें देखी जाती है। नियम है जो कि छठ का मैंने आप लोग को सच्ची घटना बताया। तो टाइम तो क्यों ना मैं अपना एक जो सच्ची घटना है मैं शेयर करूँ और कुछ जानकारियाँ जो है मैं आप लोगों को दे दूँ। छठ जो है बहुत पास में आ गया है, जैसे कि आज नहा खा था और कल खरना है, परसों जो है पहला अर्घ होगा। तो अपने नेक्स्ट वीडियो में सबको जय छठी मैया। छठी मैया आप सबकी मनोकामना।